हेलो दोस्तों, नमस्कार। K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम ईवीएस pedagogy का 30 क्वेश्चन के एक जबरदस्त सेशन लगाएंगे जो कि ctet परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे जो भी स्टूडेंट ctet परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको आगामी वीडियो मिलती रहेंगी। तो हम आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। विद्यालय में मिड डे मील के समय के लिए कौन सा सबसे प्रासंगिक है? फर्स्ट ऑप्शन है यह शिक्षण अधिगम के बहुत ही मूल्यवान समय को बर्बाद करता है। सेकंड है शिक्षण अधिगम के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है। थर्ड है यह ईवीएस शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा शिक्षण अधिगम का अवसर है। फोर्थ है यह उन बच्चों के लिए है जो विद्यालय में खाली पेट आते हैं। तो यहाँ मिड डे मील के बारे में सबसे अप्रासंगिक पूछा गया है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे ये ईवीएस शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा अवसर हो सकता है। जैसे कि इसमें क्या है, बच्चे अलग अलग इन्वायरमेंट से आते हैं या उन्हें एक ही प्रकार का खाना मिलता है, तो उससे क्या है, उस पर चर्चा हो सकती है, इसलिए ये करेक्ट आंसर हो सकता है हमारा, हो जाएगा थर्ड वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में। पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में बोझ के बिना सीखना क्या बताता है? क्वेश्चन पूछा गया ईवीएस क्लास में या संदर्भ में बोझ के बिना क्या बताता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है ईवीएस पाठ्यक्रम को आधा करने की जरूरत है। सेकंड है स्कूल बैग का कम वजन। थर्ड है ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में अध्याय की कमी या संख्या। फोर्थ है अबोध का भार कम करने की जरूरत है। तो बोझ के बिना की बात करें तो यहाँ पे क्या है, स्कूल बैग से संबंधित चीज आ रही है कि स्कूल बैग का वजन कम होना चाहिए, तो इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं साथ ही साथ में चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आपको आगामी वीडियो मिलती रहेंगी। ईवीएस कक्षा में समूह में सीखने का क्या उद्देश्य है? तो फर्स्ट ऑप्शन है छात्रों को आसानी से प्रतिबंधित करना और वर्कलोड को कम करना। सेकंड है लड़के और लड़कियां अलग-अलग सीख सकते हैं। थर्ड है कम और उच्च प्रदर्शन करने वाले को अलग करना और उपचारात्मक शिक्षण देना। फोर्थ है सहयोग के मूल्यों को लागू करने और एक साथ काम करने के लिए प्रत्येक बच्चे को सक्रिय रूप से भाग लेने और सीखने में सक्षम बनाना। तो यहाँ ईवीएस कक्षा की बात कर रहे हैं, समूह में सीखने का क्या उद्देश्य ये बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, प्रत्येक बच्चे को समूह में सीखते हैं तो क्या वो सहयोग की भावना उत्पन्न होती है और यहाँ प्रत्येक बच्चा क्या है सीखने की सक्रिय रूप में आ जाता है, क्योंकि प्रत्येक बच्चा यहाँ पे सीखता है और यहाँ पे भाग लेने की सक्षम आत-, आती है। तो इसलिए यहाँ प्रत्येक बच्चे को स-, सीखने के अवसर भी मिलते हैं समूह में। तो इसलिए हमारे यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ वाला, क्योंकि यहाँ पे प्रत्येक बच्चे को क्या है सहयोग के साथ मूल्यों को लागू करने और एक साथ काम करने के लिए प्रत्येक बच्चे को सीखने सक्रिय रूप से भाग लेने की क्षमता का हो जाएगा। तो ये इस द करेक्ट आंसर है हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बाला का पूरा रूप क्या है? फर्स्ट ऑप्शन ब्रेल लिपि, सॉरी ब्रेल सहायता प्राप्त अधिगम आकलन। सेकंड है मस्तिष्क सहायता प्राप्त अधिगम आइसीमेंट। थर्ड है अधिगम सहायक के रूप में ब्रेल। फोर्थ है सहायक सॉरी अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग। तो यहाँ बाला के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ पे इसका संक्षिप्त रूप दिया गया है, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है, तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। यहाँ पे फोर्थ वाला देखते हैं, थोड़ा ऑप्शन इसके नीचे दिए गए हैं, बाकी देखते हैं, एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे वैकल्पिक ढांचे का क्या अर्थ है? फर्स्ट ऑप्शन है सभी विचार जो दृढ़ता से बच्चों द्वारा अर्जित किए जाते हैं। सेकंड है विभिन्न भौतिक घटनाओं का पाठ्य पुस्तक स्पष्टीकरण। थर्ड है यहाँ भी विचार जो अवधारणाओं की औपचारिक रूप से स्वीकृत स्पष्टीकरण से अलग है। फोर्थ है वर्तमान में वैज्ञानिकों और सामाजिक वैज्ञानिकों द्वारा आयोजित विचार। तो इस प्रकार के जो ऑप्शन दिए गए हैं, क्वेश्चन देखते हैं इसका। जैसे हम क्वेश्चन में बात करते हैं कि यहाँ पे वैकल्पिक ढांचे के बारे में बात कर रहा है, यहाँ पे वैकल्पिक ढांचे के बारे में बात कर रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट में दिया है कि सभी विचार जो दृढ़ता से बच्चों को अर्जित किए जाते हैं, तो यहाँ पे दृढ़ता के बारे में दिया गया है, तो ये क्या नेगेटिव दर्शा रहा है कि ये एक बोझ सा डाल रहा है बच्चों के ऊपर, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा इसमें से। यहाँ पे भौतिक घटनाओं पाठ्य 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 पुस्तक स्पष्टीकरण की बात कर रहा है, तो ये क्या है हमारे करिकुलम तक ही सीमित हो रहा है, तो ये भी हमारा नहीं होगा, तो ये हमारा दोनों में से आंसर नहीं होगा। बाकी दो और देखते हैं। थर्ड में बोल रहा है जो विचार या विचार जो अवधारणाओं के औपचारिक रूप से स्वीकृत स्पष्टीकरण से अलग है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला, क्योंकि यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो विचार अवधारणा और औपचारिक रूप से स्वीकृति से क्या अलग होनी चाहिए स्पष्टीकरण से, तो वही हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वैकल्पिक ढांचे की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमजोर हैं, यह एक है। फर्स्ट ऑप्शन है अंधविश्वास, सेकंड है मिथक, थर्ड है वैज्ञानिक तथ्य, फोर्थ है रूढ़िबद्धता धारणा। तो यहाँ पे बोला गया कि महिलाएं पुरुषों से कम है, ऐसा नहीं है, क्योंकि यह एक क्या है रूढ़िबद्ध धारणा है। अगर महिला और पुरुषों को समान तरीके से किसी चीज की ट्रेनिंग दी जाती है तो दोनों क्या है उस कार्य को करने में सक्षम होंगे। जैसे कि आज देख रहे हैं कि हर चीज को महिला करने में आगे हमारे बराबर है, कंधे से कंधे मिलाकर, चाहे वो जहाज के पायलट बन रही हो या ड्राइविंग कर रही हो किसी भी फील्ड में आके, तो ऐसा नहीं है कि वो किसी से कमजोर है। अगर उन्हें जूडो या कनाटे पुरुष को और स्त्री को समान रूप से सिखाया जाता है तो दोनों ही वो अपनी परफॉर्म या दे पाएंगे। तो इसलिए क्या है ये रूढ़िबद्ध धारणा इस द करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बिहार में सॉरी भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है? तो भारत में जो बिहार है उसके सापेक्ष में जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति पूछी गई है। तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा दक्षिण पश्चिम और उत्तर पूर्व, सेकंड है पूर्व और पश्चिम, थर्ड है पश्चिम और पूर्व, फोर्थ है उत्तर पश्चिम, और दक्षिण पश्चिम। तो जैसे कि हम आप मैप की बात करते हैं तो हमारा इस तरीके से मैप है इंडिया का, तो जो कि मैप इस तरीके से बना हुआ है। तो जैसे कि हमारा जो बिहार कहाँ पे, यहाँ पे, और जम्मू कश्मीर कहाँ पे, यहाँ पे, उत्तर और पश्चिम साइड में, और गोवा कहाँ पे, यहाँ पे, पश्चिम और दक्षिण साइड में। तो जैसे कि बिहार तो उत्तर तो पश्चिम ही हो जाएगा जम्मू कश्मीर, और ये हमारा क्या हो जाएगा, गोवा पश्चिम और दक्षिण तरफ हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बाष्पीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस स्थिति में सबसे धीमी होगी? बाष्पीकरण की क्रिया जो किस स्थिति में क्या धीमी होगी? फर्स्ट है सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में कमी, सेकंड है सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में वृद्धि, थर्ड है सतह क्षेत्र बढ़ता है लेकिन तापमान घटता है, फोर्थ सतह क्षेत्र घटता है लेकिन तापमान बढ़ता है। तो जो बाष्पीकरण की प्रक्रिया जो धीमी होगी वो किसमें क्या होगी? सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में कमी होगी तो बाष्पीकरण की क्या फिर धीमी होती जाएगी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्थानों, दूरियों और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता है। फर्स्ट ऑप्शन है ग्राफिक कौशल, सेकंड है दिशात्मक कौशल, थर्ड है चित्रात्मक कौशल या चित्रण कौशल, फोर्थ स्थितीय कौशल। तो यहाँ स्थानों और दूरियों और दिशाओं की बात की जा रही है, इसे समझने के लिए कौन सा कौशल होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला, चित्रण कौशल, क्योंकि जो मैप पर जो बने होते हैं वो चित्र के माध्यम से दिशा दूरियों को दर्शाया जाता है, इसलिए चित्रण कौशल इज द करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। किस राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क एनसीएफ ने प्राथमिक स्तर पर एक एकीकृत पाठ्यचर्या क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने वाले जाने के लिए अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन की सिफारिश की? फर्स्ट ऑप्शन है एनसीएफ 1975, सेकंड है एनसीएफ 2005, एनसीएफ 1988 तीन के अकॉर्डिंग, फोर्थ है एनसीएफ 2000। तो जो नेशनल फ्रेमवर्क की जो ईवीएस के बारे में बात की थी वो एनसीएफ 2005 में बात की गई थी, सिफारिश की गई थी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको आगामी वीडियो मिलती रहेंगी। भारत में किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का प्रचलन है? भारत में क्या है, किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का प्रचलन है? फर्स्ट ऑप्शन है दक्षिण पूर्वी क्षेत्र, सेकंड है उत्तर पूर्वी क्षेत्र, थर्ड है दक्षिणी क्षेत्र, फोर्थ है उत्तर पश्चिम क्षेत्र। तो स्थानांतरित कृषि का मतलब होता है जैसे कि एक जगह पे एक बार में उस भूमि पे उपजाऊ भूमि या कृषि कर ली गई और उसके बाद में उसे छोड़ दिया गया, फिर दूसरी जगह पे आके कृषि की गई, तो इसको बोलते हैं स्थानांतरण कृषि करने का प्रचलन है। तो ये प्रचलन हमारा क्या पे उत्तर पूर्वी क्षेत्र में, जैसे कि यहाँ पूर्वी क्षेत्र जैसे मेघालय वगैरह या पूर्वी क्षेत्र में क्या जाता है कि वहाँ पे क्या एक बार कृषि कर लिया तो उस भूमि को कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है, फिर दूसरी जगह पे की जाती है, फिर उसमें वो गोड़ाई बड़ाई करके उसी भूमि दोबारा की जाती है। तो इसकी क्या होती है हमारी स्थानांतरण कृषि क्षेत्र होता है, जिसे बोलते हैं उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जो कि होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। नदी बांधों से उत्पन्न जल विद्युत के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? यहाँ पे कथन क्या सत्य नहीं पूछा गया, हमें तीन पॉजिटिव में ऑप्शन है, बाकी एक नेगेटिव में जो कि चॉइस करनी है, जो कि वही हमारा क्या आंसर होगा। फर्स्ट ऑप्शन है बांध स्वदेशी लोगों को अपनी नदी की जीवन रेखाओं से अलग करते हैं। सेकंड है बांध टिकाऊ विकसित को विकास को प्रोत्साहित करते हैं। थर्ड है यह पानी या, या हवा को प्रदूषित नहीं करता। फोर्थ है जल विद्युत सुविधाओं से बड़े पर्यावरणीय प्रभाव हो सकते हैं। तो नहीं वाला देखना है हमें। तो जैसे कि बात करती है यहाँ पे बांध स्वदेशी लोगों को अपनी जीवन रेखा से अलग करती है, करेक्ट है, क्योंकि क्या है वहाँ पे बांध बन जाएगा तो पानी का क्या स्रोत कम हो जाता है, तो ये क्या पॉजिटिव है, यहाँ पे आंसर नहीं है हमारा। अगर बात करें थर्ड वाले में, ये क्या पानी और हवा को प्रदूषित नहीं करता, ये भी करेक्ट है। जल विद्युत बनाने से या जल विद्युत होने से पानी प्रदूषित नहीं होता, इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जल विद्युत सुविधाओं से बड़े पर्यावरण प्रभाव हो सकते हैं, हाँ ये भी हमारा क्या पॉजिटिव है, क्या इससे जल विद्युत होगी तो सुविधाएं इससे प्राप्त होंगी हमें, तो ये भी हमारा पॉजिटिव है। तो इस तरह नेगेटिव होगा जो कि होगा वो वाला सेकंड वाला, क्योंकि बांध क्या है टिकाऊ विकास को प्रोत्साहित करते, ऐसा नहीं है, तो इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा सेकंड वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस या गैसें हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन जल वाष्पन, सेकंड है कार्बन डाइऑक्साइड, थर्ड है मीथेन, फोर्थ है ये सभी। तो यहाँ ग्रीन हाउस गैस के बारे में पूछा गया है, तो जो कि हमारे ग्रीन हाउस गैस क्या होंगे यहाँ पे जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ये क्या है ये सभी इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। भारत में ठंडे रेगिस्तान मानसून में प्रभावित क्यों नहीं होते? फर्स्ट ऑप्शन है ठंडे रेगिस्तान बहुत ऊंचाई पर है। सेकंड है ठंडे रेगिस्तानों में गर्म गर्मियां और बेहद ठंडी सर्दियां होती हैं। थर्ड है ठंडे रेगिस्तान हिमालय की वृष्टि छाया में होते हैं। फोर्थ है ठंडे रेगिस्तान में हवा बहुत पतली या कम होती है। तो जैसे कि यहाँ पे भारत में ठंडे रेगिस्तान के बारे में पूछा गया है तो वो प्रभावी मानसून के बारे में पूछा गया क्यों नहीं होते, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं यहाँ पे क्या ठंडे रेगिस्तान क्या है हिमालय की वृष्टि छाया में होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वाला।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। ताजमहल के पीले होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक जिम्मेदार है? ताजमहल जो पीला हो रहा है उसका कारण क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है क्लोरीन, सेकंड है नाइट्रोजन ऑक्साइड डाइऑक्साइड, थर्ड है सल्फर डाइऑक्साइड, फोर्थ है सल्फर। तो जो ताजमहल पीला पड़ रहा है उसका कारण क्या है? तो वो सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से क्या है, अम्लीय वर्षा होती है और जिसमें प्रदूषण बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से क्या अम्लीय वर्षा होती है, तो ये सल्फर डाइऑक्साइड उसमें साथ में आती है जल के साथ में, तो इसलिए ताजमहल पीला पड़ रहा है। इसका करेक्ट आंसर हमारा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोलकुंडा किला किसने बनवाया? फर्स्ट ऑप्शन है पल्लव राजवंश ने, सेकंड है चोल राजवंश ने, थर्ड है चालुक्य राजवंश ने, फोर्थ है काकतीय राजवंश ने। तो जो गोलकुंडा है वो किसने बनवाया, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके अकॉर्डिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा काकतीय राजवंश ने, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। फिफ्टीन जी एम एल घनत्व और तीन या थर्ड एम एल आयतन किसी वस्तु का द्रव्यमान क्या होगा? तो यहाँ पे द्रव्यमान पूछा गया है इस प्रकार से 15 और थर्ड एम एल के बारे में। तो यहाँ पर जो आयतन इज द करेक्ट हो जाएगा हमारा थर्ड वाला 45 जी इसका करेक्ट हो जाएगा, इसमें इंटू करके आ जाएगा इसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है, या अदिश राशि के बारे में पूछा गया है। क्वेश्चन वेरी सिंपल सा है, अदिश राशि में पूछा गया। फर्स्ट ऑप्शन है भार, सेकंड है द्रव्यमान, थर्ड है गुरुत्वाकर्षण, फोर्थ है संवेग। तो अदिश राशि यहाँ पे जो हमारी हो जाएगी वो हो जाएगी द्रव्यमान, क्योंकि यहाँ पे क्या है द्रव्यमान क्या है, सिर्फ यहाँ पे जो अदिश राशि और सदिश राशि जिसकी हमें दिशा के साथ में प्रमाण की भी आवश्यकता होती है, जैसे सदिश राशि बोलती है और उसमें अदिश राशि में क्या है प्रमाण के साथ साथ में दिशा की कोई आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पे क्या है प्रमाण तो होता है पर दिशा की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक ऐसी वस्तु जिसमें कोई प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती कहलाती है। फर्स्ट ऑप्शन है उत्तल, सेकंड है अपारदर्शी, थर्ड है पार पारभासी, फोर्थ है पारदर्शी। तो जिसमें कि कोई ऐसी वस्तु जिसमें क्या प्रकाश किरणें नहीं गुजर सकती वो क्या कहलाती है? तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपारदर्शी, क्योंकि जब प्रकाश की किरणें ही नहीं उसमें गुजरेंगी तो वो क्या अपारदर्शी हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, आंसर हमारा सेकंड हो जाएगा। पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार क्या होगा जिसका द्रव्यमान चंद्रमा की सतह पर 10 केजी है? अगर चंद्रमा की सतह पर 10 केजी भार है तो पृथ्वी की सतह पर क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया इस प्रकार से। तो फर्स्ट ऑप्शन है टेन एन, सेकंड है सिक्सटी के जी, थर्ड है टेन के जी, फोर्थ है सिक्सटी एन। तो क्या उसका वेट होगा? तो उसका वेट जो होगा वो क्या कितना होगा? टेन के जी होगा। इस द करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको आगामी वीडियो मिलती रहेंगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक विलेय की अपघटन दर पर निर्भर करती है। फर्स्ट ऑप्शन है बाहर, सेकंड है द्रव, थर्ड है तापमान, फोर्थ है सतह। तो एक विलयन की जो विघटन दर है वो किस पर निर्भर करती है? वह करती है तापमान पर। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। सुषमा चाहती है कि उसके छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के लिए संवेदनशील बनाया जाए। निम्नलिखित में से कौन सी या ऐसा करने की सबसे उपयुक्त रणनीति है? सुषमा एक ईवीएस की टीचर है कि वो चाहती है उसके छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के लिए संवेदनशील बनाया जाए। तो कौन सी युक्ति होगी सबसे अच्छी? तो फर्स्ट ऑप्शन है बच्चों को एक पौधे को अपनाने और पोषित करने में मदद करना, सेकंड कक्षा में बहस आयोजित करना, फोर्थ है समूह चर्चा, सॉरी थर्ड है समूह चर्चा, फोर्थ है पोस्टर बनवाना। बच्चे क्या करेंगे? आंसर इज करेक्ट देंगे फोर्थ वाला समूह चर्चा, इज आंसर हमारा रॉन्ग हो जाएगा। हमें यहाँ पे क्या करना होगा, बच्चे को, प्रत्येक बच्चे को एक पौधे को अपनाने के लिए कहेंगे, उसे पोषित करने के लिए कहेंगे, क्योंकि यहाँ प्रत्येक बच्चा वहाँ पे क्या उसमें सक्रिय हो रहा है और पौधे के प्रति या प्लांट के प्रति क्या वो देखिएगा उसमें कि किस तरीके से इंप्रूवमेंट हो रहे हैं, जो भी इसमें चीज़ें आ रही हैं, तो उसके बच्चे जल्दी सीख जाएगा और उसके प्रति क्या लगाव होगा। तो इसके अकॉर्डिंग इज करेक्ट आंसर होगा हमारा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। अभय ने अपने छात्रों से उन बीमारियों पर समूहों में एक सर्वेक्षण के लिए कहा जिनसे उनके पड़ोस के लोग पीड़ित थे। पाठ्य पुस्तक में सर्वेक्षण का उल्लेख नहीं किया गया। इस शिक्षण अधिगम की रणनीति के लिए कौन सा विकल्प प्रासंगिक नहीं है? क्वेश्चन क्या है, नेगेटिव में पूछा है तो हमें क्वेश्चन भी आंसर भी नेगेटिव में देना है। तो यहाँ पे एक छात्र स्टूडेंट वो सॉरी टीचर है अभय, उन्होंने अपने छात्रों को बीमारी के समूह के बारे में सर्वेक्षण के लिए कहा है जो कि आड़ पड़ोस के लोग हैं और जो उस बीमारी से पीड़ित हैं, परंतु पाठ्य पुस्तक में इस प्रकार का कोई सर्वेक्षण नहीं दिया गया है। तो इस शिक्षण अधिगम की रणनीति के लिए कौन सा विकल्प प्रासंगिक नहीं है, ये क्वेश्चन में बोला गया है। तो ऑप्शन देखते हैं इसके। इससे समुदाय को उन बीमारियों को समझने में मदद मिली मिली जिससे वे पीड़ित थे। सेकंड है, इसने समुदाय के साथ बातचीत करने का अवसर प्रदान किया। थर्ड है, इससे बच्चों को वास्तविक जीवन के साथ सीखने में मदद मिली। फोर्थ है, इससे बच्चों को डाटा हैंडलिंग समझने और एक साथ काम करने में सक्षम बनाया। देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है नेगेटिव में, तो हमें आंसर भी नेगेटिव में देना है। आप ये नहीं है कि आप पॉजिटिव आंसर दें, आप तीन पॉजिटिव में दिए गए जो बच्चे सीख रहे हैं उससे, अधिगम से, और जो नहीं सीख रहे हैं उससे हमें आंसर देना, वही हमारा आंसर होगा। तो इसका अकॉर्डिंग जो आंसर जो हमारा होना चाहिए, जैसे क्या है कि ये इसका डाटा हैंडलिंग करना और बातचीत करना, ये क्या हमारे अधिगम के पार्ट हो सकते हैं। और जैसे कि डाटा हैंडलिंग क्या ये हमारा पार्ट होगा, और वास्तविक जीवन से जुड़ रहा है ये भी क्या हमारा पार्ट है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, बीमारी से मदद मिली, या जो वो बच्चे जो समुदाय पीड़ित था इससे जानकारी उपलब्ध हुई बच्चों को, ये भी क्या उसका एक पार्ट हो गया। अगर हम तीसरे की बात करते हैं, इससे बच्चों को जीवन, वास्तविक जीवन के साथ सीखने में मदद मिली। तो इस प्रकार से क्या है, वास्तविक जीवन के साथ सीखने में क्या मदद मिली, इससे ये क्वेश्चन में दिया गया है, जो ऑप्शन में दिया गया है कि इससे बच्चों को वास्तविक जीवन के साथ सीखने में मदद मिली। इस प्रकार का कोई भी क्रियाकलाप नहीं हुई, क्योंकि वो क्या है, बच्चे क्या अवसर मिला उन्हें बात करने का, बीमारी को समझने में मदद मिली और डाटा हैंडलिंग का मामला मिला। मगर इससे क्या है, जो थर्ड में दिया गया है कि वास्तविक जीवन से सीखने में मदद मिली, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा थर्ड वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में थोड़ा छोटा करेंगे इसे, क्वेश्चन थोड़ा बढ़ा दिया है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपातकालीन परिस्थितियों के बारे में बात करने के लिए प्रिया ने बच्चों के अनुभव पूछे जब उन्हें कभी आपात स्थिति का सामना करना पड़ा। बच्चों ने अलग बिजली सॉरी बच्चों ने आग, बिजली के झटके और सड़क दुर्घटनाओं के साथ अपने अनुभव सुनाए। उन्होंने प्रश्न पूछे, उनकी मौजूदा समझ का आकलन किया और समाचार पत्रों से सड़क सुरक्षा विज्ञापनों जैसे संसाधनों का उपयोग करके सुरक्षा पहलुओं पर चर्चा की और क्रमशः आग लगे आग और बिजली के झटकों पर सुरक्षा दिशा निर्देशों पर चर्चा के लिए एलपीजी और इलेक्ट्रॉनिक बिल का इस्तेमाल किया। प्रिया द्वारा अपनाया गया सबसे उपयुक्त दृष्टिकोण कौन सा है? यहाँ पे टीचर है प्रिया, जो कि उन्होंने क्या किया, यहाँ पे आपातकालीन स्थिति के बारे में बच्चों से डिस्कस किया, उनके अनुभव पूछे और बिजली के झटके, आग के बारे में और सड़क दुर्घटना के बारे में बातचीत की और उनके भी अनुभव पूछे। तो मौजूदा समय में जो समाचार पत्र और आंकलन के बारे में, सड़क सुरक्षा पे विज्ञापन के बारे में जो पहलू थी उन पर चर्चा की गई। क्रमशः आग और बिजली के झटकों पर एलपीजी निषेधादेश के बारे में बात की गई और उस पर इलेक्ट्रॉनिक बिजली के बिल के इस्तेमाल के बारे में बात की गई। तो कौन सा उपयुक्त दृष्टिकोण सबसे बेहतरीन होगा, ये ऑप्शन क्वेश्चन में पूछा गया। तो ऑप्शन देखते हैं इसका। फर्स्ट ऑप्शन है मनुवादी दृष्टिकोण, सेकंड है संज्ञानात्मक दृष्टिकोण, थर्ड है अनुभावात्मक दृष्टिकोण, अधिगम सॉरी अधिगम दृष्टिकोण, फोर्थ है अन्वेषण दृष्टिकोण। तो यहाँ पे जैसे बात करें, यहाँ पे जो चर्चा की गई बच्चों से, जो बात की गई, इस प्रकार की चीज़ों से हमें जो सीखने के लिए बच्चों को भी मिलता है वो क्या है, एक खोज प्रकार की चीज़ें मिलती हैं। बच्चे क्या उससे खोज दृष्टिकोण खोजेंगे, सीखेंगे, तो ये क्या है, अन्वेषण दृष्टिकोण होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
समुदाय एक महत्वपूर्ण शिक्षण और अधिगम संसाधन है, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन है कोई भी समुदाय में उपलब्ध समस्त ज्ञान को बिना आलोचना के स्वीकार कर सकता है। सेकंड है यह सस्ता और सुलभ है। फोर्थ थर्ड है बुजुर्ग लोग बुद्धिमान हैं और उनके पास समय है। थर्ड है यह वास्तविक परिस्थिति में सीखने का अवसर प्रदान करता है। तो यहाँ पे समुदाय के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पे समुदाय क्या है, एक महत्वपूर्ण अधिगम का संसाधन हो सकता है, जो कि यह एक क्या वास्तविक परिस्थितियों में सीखने का अवसर प्रदान करता है। जहाँ भी बच्चे रहती हैं या इन्वायरमेंट में या जिस समुदाय में रहते हैं तो उससे क्या बच्चे सीखते रहते हैं या सीखने का अवसर मिलते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग से करेक्ट आंसर हमारा फोर्थ वाला, यह वास्तविक परिस्थितियों में सीखने का अवसर प्रदान करता है। जैसे जिस समाज में रहते हैं जो भी कंडीशंस या समस्या आती है तो उसके अकॉर्डिंग बच्चे उन्हें सॉल्व करते हैं, उनसे सीखते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा फोर्थ वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ईवीएस शिक्षण अधिगम में कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ने और इसे समृद्ध करने का तात्पर्य है। ईवीएस शिक्षण अधिगम को कक्षा से या बाहर के जीवन से जोड़ने का समृद्ध तात्पर्य क्या है, क्वेश्चन पूछा गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन है पाठ्यचर्या से बाहर जाना, सेकंड है पाठ्य पुस्तकों से बाहर जाना, थर्ड है वैश्विक पर्यावरणीय मुद्दे और बिंदुओं को पाठ्य पुस्तकों से लिंक करना, फोर्थ है पूर्ण विद्यालय दृष्टिकोण। तो यहाँ पे बाहर के जीवन से जोड़ने की बात हो रही है। तो जैसे कि हम जैसे बात करते हैं यहाँ पे एनसीएफ जो कहता है हमारा कि जो बच्चों का इन्वायरमेंट हो उसके अकॉर्डिंग हमारा पर्यावरण होना चाहिए, उससे जुड़ा हुआ होना चाहिए, हमारी जो करिकुलम हो रहा हो, जो पाठ्यचर्या होनी चाहिए उससे क्या जुड़ी हुई होनी चाहिए। तो इसको अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा फोर सॉरी सेकंड वाला, पाठ्य पुस्तकों से बाहर जाना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, साथ साथ में थोड़ा छोटा सा दिख रहा है, एडजस्ट करेंगे इसे थोड़ा सा। कक्षा थर्ड के छात्रों को रमा ने सिखाया कि पिता, माँ और उनके बच्चे एकल परिवार का गठन करते हैं और यदि दादा दादी एवं अन्य रिश्तेदार साथ रहते हैं तो यह एक विस्तृत परिवार है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है परिवार की अवधारणा को इसी तरह सिखाया जाना चाहिए। सेकंड है परिवार की परिभाषा गलत है। थर्ड है रमा अपने छात्रों के प्रति असंवेदनशील है। फोर्थ है शिक्षण अधिगम दृष्टिकोण समावेश नहीं है। तो जैसे कि थर्ड क्लास के बच्चों को रमा शिक्षक है जो कि सिखा रही है कि माता पिता और उनके बच्चे क्या एकल परिवार होता है, अगर उसमें दादा दादी व अन्य रिश्तेदार हो जाते हैं तो क्या ये विस्तृत परिवार हो जाता है। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आपकी थिंकिंग क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो जैसे कि यह शिक्षा अधिगम की दृष्टिकोण समावेश नहीं करता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इस प्रकार से चीज़ें कुछ सीखने को नहीं मिल रही बच्चों को, तो जो कि करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी ईवीएस कक्षा में गतिविधि है?
या गतिविधियां हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है श्यामपट्ट का उपयोग, सेकंड है चित्रण पढ़ाना, थर्ड है फील्ड भ्रमण, फोर्थ है ये सभी। तो ईवीएस कक्षा के बारे में बात की जा रही है, कौन सी गतिविधि या गतिविधियां हैं ये पूछा जा रहा है। तो जैसे इनके अकॉर्डिंग जैसे बात करते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला, क्योंकि श्यामपट्ट का उपयोग भी क्या है ईवीएस का है पार्ट होता है, ये भी गतिविधि है। चित्र पढ़ाना ये भी गतिविधि है, और फील्ड भ्रमण या किसी चिड़ियाघर में ले जाना या किसी पार्क में ले जाना ये भी क्या गतिविधि है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, ये सभी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है यदि यह है। फर्स्ट ऑप्शन है विषयगत, सेकंड है एकीकृत, फोर्थ है सॉरी थर्ड है समावेश बेसी, फोर्थ है ये सभी। अगर हम ईवीएस या पाठ्य अधिगम पाठ्यक्रम की बात करें तो समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है। तो जो कि अगर हम विषयगत के बारे में बात करें तो विषय करिकुलम बेस्ट होना चाहिए, एकीकृत होना चाहिए और समावेशी होना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक बच्चे को समान अवसर मिले सीखने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ वाला, ये सभी। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको आगामी वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखते हैं आगे का। ईवीएस पाठ्य पुस्तक में सपेरे पर एक अध्याय है, इसका उद्देश्य बच्चों को जागरूक करना और संवेदनशील बनाना है। तो ईवीएस में क्या है, एक पाठ्य पुस्तक में सपेरों का एक अध्याय दिया गया है, तो उसमें बच्चों को क्या उद्देश्य जो है वो जागरूक बनाना और संवेदनशील बनाने के बारे में बोला गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन है कि पशुपालन आजीविका का एक अच्छा स्रोत है। सेकंड है यह कि यह एक अवैध कार्य है। थर्ड, सपेरों के लिए क्योंकि बच्चे इन दिनों अक्सर उन्हें नहीं देख सकते। फोर्थ है कि सपेरों सांपों को नुकसान नहीं पहुंचाते और उन्हें अपनी आजीविका से वंचित करने से पहले विकल्प को प्रदान करने की आवश्यकता है। तो जैसे कि यहाँ पे बात की जा रही है कि सपेरों पर एक अध्याय दिया गया है और बच्चों उसे कैसे संवेदनशील या जागरूक हो सकते हैं। तो जैसे कि सपेरों को सांप, सपेरे होते हैं सांपों को नुकसान तो नहीं पहुंचाते, मगर जैसे उन्हें पालने पोषण पर अगर उन पर रोक लगाई जाती है तो उन्हें आजीविका के लिए या वंचित करने से पहले उन्हें दूसरे विकल्प भी अवसर प्रदान कराए जाने चाहिए, क्योंकि दूसरे जैसे कि वो अपनी आजीविका चला सकें या अपना भरण पोषण कर सकें, दूसरे उन्हें विकल्प दिए हैं और कोई उन्हें काम सिखाया जाना चाहिए जिससे वो जीव जंतु जैसे सांपों को ना पकड़ें अपने आजीविका के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला। तो यहीं पे हमारा सेशन समाप्त होता है। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जिससे कि जो भी स्टूडेंट ctet परीक्षा को तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस करें, जैसे हम नोटिफिकेशन, जैसे कि हम वीडियो डालते हैं तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।